तो फ्रेंड्स, आज हो गई है जनवरी ट्वेंटी तो और इस समय बहुत सारे ऐसे परमानेंट प्लांट्स होते हैं, कुछ सीजनल प्लांट्स होते हैं जिनमें सीड्स बनने लग जाते हैं और ये ऐसे पौधे होते हैं जो आपको पार्क में, रोड साइड में या कहीं भी किसी फ्रेंड के यहाँ दिख जाते हैं तो आप इस समय उनके सीड जो है कलेक्ट करके अपने गार्डन में फ्री में उनके प्लांट्स ग्रो कर सकते हैं। तो मेरा वीडियो आज इसी टॉपिक पर है, तो जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं वो कौन से पौधे हैं जिनको आप इस समय सीड से फ्री में ग्रो कर सकते हैं। तो फर्स्ट प्लांट जो है वो है ये दिन का राजा प्लांट, डे ब्लूमिंग जैस्मिन, और इस समय इसके अंदर बनते हैं सीड्स। इसमें जो सीड्स होते हैं वो बिल्कुल छोटे-छोटे से ब्लैक कलर के और इसके अंदर जो है जैसे फल टाइप के होते हैं, इसके जो सीड्स होते हैं, जो सीड पॉड होता है उसके अंदर छोटे-छोटे से काले-काले से बीज होते हैं और बहुत पतले नहीं होते, ठीक-ठाक साइज़ के होते हैं। तो आप इनको कलेक्ट करके बहुत ईजिली किसी भी तरीके की सॉइल में आप ग्रो कर सकते हैं। बिल्कुल फ्री में आपका जो है दिन का राजा का प्लांट तैयार हो जाएगा। इस तरीके के इसके सीड होते हैं और जब ये पक जाते हैं तो बिल्कुल डार्क हो जाते हैं, ब्लैक से कलर के हो जाते हैं और इनको आप कलेक्ट करके बिल्कुल फ्री में इस समय इनके प्लांट्स ग्रो कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो ये है मैरीगोल्ड, और मैरीगोल्ड तो कोई भी मतलब आसानी से ग्रो कर सकता है। इवन ये जो प्लांट आप देख रहे हो ये मैंने घर में जो पूजा के फूल आते हैं उन्हीं में से ही ग्रो किया हुआ है और इसमें जो फूल जो स्पेंड हो जाते हैं उनको भी आप जो है तोड़ के अगर गमले में डाल देते हैं। यहाँ पर आप साइड में देख सकते हो इस मेरे प्लांटर में निकले हुए हैं ऐसे छोटे-छोटे से ये प्लांट्स, और इनका तो राइप होने का इंतज़ार भी नहीं करना होता है, बस डायरेक्टली आप फूल को तोड़ के बिखरा दो मिट्टी में तो आपका नया प्लांट बन जाता है। नेक्स्ट प्लांट जो आप ये देख रहे हो जो कि आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है वो है ये लार्क डेज़ी। और लार्क डेज़ी में इस समय बहुत अच्छी क्वालिटी के काफ़ी अच्छे मोटे-मोटे से सीड्स बनते हैं और बहुत ढेर सारे एक एक सीड पॉड में काफ़ी ढेर सारे सीड्स होते हैं, आप देख ही सकते हो यहाँ पर। और बिल्कुल आपको इसको आसानी से ये लग जाते हैं किसी भी तरीके के, आप मिट्टी में बस इनको थोड़ा सा ढक दो और कुछ ही दिनों में इसमें से नए पौधे ग्रो होने लग जाते हैं। तो बहुत इजी टू ग्रो प्लांट है, इजी टू मल्टीप्लाई भी है, कटिंग भी बहुत ईजिली इस प्लांट की लग जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हो मॉर्निंग ग्लोरी, जबकि मॉर्निंग ग्लोरी का सीज़न जो होता है फ्लावरिंग का वो होता है गर्मी के दिनों में, लेकिन इस समय भी जो ये आप पौधे देख रहे हो ये मेरे गार्डन में ऐसे ही गिर गिर के निकल आए हैं, जो पहले के प्लांट थे उनमें से सीड्स गिर गए होंगे तो ये पौधे बन गए हैं। और इनमें इस तरीके के जो है सीड पॉट बनते हैं और इनमें भी तीन चार सीड्स होते हैं जिन्हें आप कलेक्ट करके कहीं से भी अगर आपको मिल जाए, जो भी कलर आपके पास नहीं हो, इस समय आप ग्रो कर सकते हैं। यहाँ पर जो आप ये प्लांट देख रहे हो ये है दुरांता, और दुरांता बहुत कॉमन प्लांट है जो कि आपको रोड साइड में या पार्क में हेजेस बनाने में काम आता है। तो इस समय जो है फ्लावरिंग तो नहीं होती है, लेकिन इस समय इसमें आपको बहुत सारे इस तरीके के सीड पॉट देखने मिलेंगे जिनको आप कलेक्ट करके इसके अंदर बीज होते हैं और इन्हें कलेक्ट करके आप बिल्कुल फ्री में दुरांता के पौधों को भी ग्रो कर सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो ये है साल्विया और साल्विया में ये भी प्लांट बहुत कॉमन होता है। पार्क वगैरह में या फिर कहीं भी आपको किसी गार्डन में अगर जो है साल्विया के पौधे देखने मिले तो आप वहाँ पर ज़रूर चेक करना। आपको इसके अंदर सीड्स होते हैं काले काले से और बहुत जल्दी से ये गिर भी जाते हैं, जैसे सूख जाते हैं तो वैसे गिर भी जाते हैं, इसके अंदर होते हैं। तो आ, हर जो ये आप देख रहे हो जिसके छोटे छोटे से फ्लावर्स हैं इसके अंदर एक दो सीड्स आपको हर उसके अंदर पेन फ्लावर्स के अंदर दिखेंगे। यहाँ पर आप देख रहे हो नास्ट्रीशियम। नास्ट्रीशियम भी बहुत ही कॉमन प्लांट है जो कि जो है पार्क वगैरह में जो है ग्राउंड कवर वगैरह में आपको देखने मिलेगा। और ये प्लांट बिल्कुल फ्री में मैंने ग्रो किया है। और ये मैंने जो है जो मैंने सीड्स लास्ट ईयर कलेक्ट करे तो उसमें से ग्रो किया, लेकिन ये प्लांट बहुत कॉमन है जो कि रोड साइड वगैरह में भी अक्सर लगाया जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये है परिजात, और परिजात के पौधे तो बहुत ही ज़्यादा कॉमन है जो कि अक्सर जो है रोड साइड पे लगाए जाते हैं। तो इस समय जो बड़े बड़े प्लांट्स हैं परिजात के, उनमें आपको सीड पॉट देखने मिलेंगे। और सूखे सूखे से सीड्स भी आपको, जैसे इसमें तो मेरे प्लांट में ग्रीन है, लेकिन आपको इस समय बड़े जो प्लांट्स हैं जहाँ पर फुल सन सनलाइट मिलती है, वहाँ पर आपको सूखे सूखे से सीड पॉट भी देखने मिलेंगे, उन्हें कलेक्ट करके आप ग्रो कर सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो ये है बोरी चोरी का पौधा और इस प्लांट को भी मैंने बिल्कुल फ्री में ग्रो किया था और इसमें इस तरह से फलियाँ बनती हैं इस समय और इनके अंदर काफ़ी ढेर सारे सीड्स होते हैं। और ये भी बिल्कुल आसानी से आप सैंड सॉइल कॉम्पोस्ट का नॉर्मल पॉटिंग मिक्स जो होता है, किसी भी गमले के साइड में डाल दो, बेहतर ये रहता है। और बहुत जल्दी इसमें से जो है नए प्लांट्स ग्रो हो जाते हैं तो बहुत इजी टू ग्रो प्लांट है, देखने में भी काफ़ी सुंदर लगता है। यहाँ पर अपराजिता है, अपराजिता एक कॉमन प्लांट है जो कि आपको बहुत आसानी से कहीं भी देखने मिल जाता है। तो इस समय अपराजिता के पौधे भी जहाँ कहीं होते हैं उनमें इस तरीके के सीड पॉट्स आपको देखने मिलेंगे और काफ़ी अच्छी क्वालिटी के इसके सीड्स भी होते हैं, तो जिन्हें आप कलेक्ट करके बिल्कुल फ्री में अपने गार्डन में जो है अपराजिता के पौधे को ग्रो कर सकते हो, क्योंकि इसके फूल जो होते हैं वो पूजा में भी काम आते हैं और काफ़ी अच्छा मेडिसिनल यूज़ भी होता है इसका। यहाँ पर आप देख सकते हो थनबर्जिया ऑल्टा है ये और इसमें भी इस समय बहुत सारे सीड्स बनते हैं, तो आपको कहीं भी किसी फ्रेंड के यहाँ पर ये प्लांट देखने मिले तो चेक ज़रूर करना। इस तरीके से ऐसे छोटे-छोटे से इसके अंदर सीड्स रहते हैं और हर सीड पॉट के अंदर तीन से चार बीज होते हैं और वो भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी के होते हैं। तो जहाँ कहीं भी आपको ये प्लांट दिखे चेक ज़रूर करना। इस समय आपको इसमें से दो तीन सीड पॉट तो पके हुए मिल ही जाएंगे, जिनको आप कलेक्ट करके बिल्कुल फ्री में ग्रो कर सकते हो।
फिर यहाँ पर आप ये जो प्लांट देख रहे हो, ये है रैबिट ईयर प्लांट और इस प्लांट में भी इस समय फ्लावरिंग भी होती है और फ्लावर पेंट होने के बाद ऐसे मोटे मोटे से सीड पॉट भी बनते हैं। और जब ये सूख जाते हैं तो आप इनके बीज इसके अंदर होते हैं बहुत सारे, इन्हें कलेक्ट करके बिल्कुल फ्री में ग्रो कर सकते हो। फिर नेक्स्ट प्लांट जो है वो है ये क्रेन बेरी हिबिस्कस और ये जो क्रेन बेरी हिबिस्कस होते हैं, इसमें जो है मोस्टली प्लांट्स में काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग अब तक हो चुकी है और अब इस समय इसमें इस तरीके के सीड्स बनने शुरू होते हैं। तो सीड पॉट जो है उनके अंदर तीन चार सीड ज़रूर मिल जाते हैं, तो इन्हें आप फ्री में ग्रो कर सकते हो। इसके अलावा आप ये देख सकते हो यहाँ पर है धतूरे का पौधा और धतूरे के पौधे में काफ़ी अच्छी क्वालिटी के सीड पॉट बनते हैं। हर फ्लावर स्पेंड होने के बाद एक मोटा सा सीड पॉट आपको देखने मिलेगा। और ये तो अभी छोटा है, जब ये और बड़ा होता है तो इस तरीके के साइज़ का हो जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये छोटे से बॉल के तरीके से बन गया है और इसमें काफ़ी ढेर सारे सीड्स होते हैं और इन्हें आप बिल्कुल फ्री में ग्रो कर सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो ये है बारलेरिया और बारलेरिया प्लांट भी काफ़ी सारे रीजन में बहुत ज़्यादा कॉमन होते हैं। हमारे एरियाज़ में जहाँ से मैं बिलोंग करती हूँ प्रयागराज, यहाँ पर येलो वाला कॉमन है तो येलो वाला मैंने लगा रखा है। आप लोग के साथ काफ़ी सारी वीडियोज़ में शेयर भी किया है। इसे दिसंबर फ्लावर प्लांट भी बोलते हैं क्योंकि इसके में ठंड के दिनों में फ्लावरिंग अच्छी होती है। तो इस तरीके से जब इसके फूल सूख जाते हैं तो इनके अंदर बीज बनते हैं, तो उन बीजों को आप कलेक्ट करके बिल्कुल फ्री में ग्रो कर सकते हो। तो ये बहुत ही सुंदर और हार्डी प्लांट होता है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये है दिया और बाती प्लांट। दिया और बाती प्लांट हो या फिर हल्दी कुमकुम प्लांट हो, ये सभी जो मेलो फैमिली के जो प्लांट्स हैं ना, इनमें बहुत अच्छी क्वालिटी के सीड्स बनते हैं फ्लावर पेंट होने के बाद और इनको भी आप बिल्कुल फ्री में ग्रो कर सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो ये अडेनियम है और अडेनियम में इस समय फ्लावरिंग तो कम हो जाती है, लेकिन आपको जो स्पेंड फ्लावर्स पहले के हैं उनके बाद आपको सीड पॉट ज़रूर देखने मिलेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि मेरे इन प्लांट्स में काफ़ी अच्छे सीड पॉट बनने स्टार्ट हो चुके हैं। काफ़ी सारे जो है राइप हो गए थे, राइप होने के बाद सीड पॉट फट जाते हैं तो उड़ जाते हैं। तो इस समय आप इन्हें भी ग्रो कर सकते हो बिल्कुल फ्री में। यहाँ पर आप देख रहे हो ये है गॉम्फ्रेना और गॉम्फ्रेना के फूल पूजा में भी बहुत ज़्यादा काम आते हैं और एक बार इस पौधे को लगा ले तो फिर दोबारा कभी लगाना भी नहीं पड़ता है, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हो ये इस तरीके के सूखे सूखे जो फूल होते हैं ये कहीं से भी आप को मिल जाते हैं, तो बिल्कुल मिस मत करना, इन्हें ले आना और आप किसी भी पॉट में अपने ऐसे ही डाल देना तो ये निकल आते हैं। तो बहुत ईजी टू ग्रो प्लांट होता है ये। और इस तरीके से छोटे छोटे से प्लांट बिल्कुल मैरीगोल्ड के तरीके से ईज़िली जो है ये जर्मिनेट भी हो जाते हैं। तो बहुत ही अच्छा प्लांट होता है जो कि आपके गार्डन से भी कभी नहीं जाता और ईज़िली जो है सीड्स प्रोपोगेट भी किए जा सकते हैं।
फिर नेक्स्ट प्लांट जो है वो है ये बहुत ही सुंदर से येलो फ्लावर्स वाला बटर कप। अब बटर कप दो कलर्स में आते हैं, एक तो ये येलो वाला है और एक आता है वाइट वाला। तो दोनों में ही सीड पॉट्स बनते हैं। बटर कप बहुत ही इजी टू ग्रो प्लांट है। हर फ्लावर पेंट होने के बाद इसमें सीड पॉट बनते हैं। ऐसे छोटे छोटे से ग्रीन से आपको बड जैसे जो दिख रहे होंगे वो इसके सीड पॉट्स होते हैं और इनमें भी काफ़ी ढेर सारे छोटे छोटे से बीज होते हैं जिनको आप कलेक्ट करके बिल्कुल फ्री में बटर कप प्लांट को ग्रो कर सकते हो। फिर इस समय आपको टोरेनिया प्लांट्स बहुत ज़्यादा कॉमनली देखने मिलेंगे और इवन नर्सरीज़ में जो लोग जाते होंगे उन्होंने देखे होंगे टोरेनिया प्लांट। तो नर्सरी में भी जो पौधे रखे होंगे उसमें आपको काफ़ी सारे जो है जो फ्लावर्स पेंट होने के बाद ब्राउन ब्राउन से हो जाते हैं जो पॉड्स होते हैं इनके ब्राउन ब्राउन हो जाते हैं। जैसे आप ये देख रहे हो ये मेरा जो प्लांट है इसमें ब्राउन ब्राउन से होने शुरू हो गए हैं, तो इनको आप कलेक्ट कर सकते हो क्योंकि इसके अंदर छोटे छोटे से बिल्कुल पिटूनिया के जैसे सीड्स होते हैं वैसे सीड पॉड्स होते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो ये है रूटबेकिया प्लांट। रूटबेकिया प्लांट काफ़ी सारी जगहों पर पार्कों में लगाया जाता है और इसके मैंने सीड्स मैंने तो खुद घर में ग्रो किया था लास्ट ईयर भी, तो मैंने इसी के सीड्स कलेक्ट कर लिए थे और यहाँ पर मैंने इनको ग्रो करने के लिए लगा दिया है। बस इनको लगाने के लिए आपको लेकिन कोकोपीट और वर्मी कंपोस्ट का यूज़ करना पड़ेगा, तो सॉफ्ट मीडिया बनाना होगा इनको ग्रो करने के लिए। वर्बीना को आप बिल्कुल फ्री में लगा सकते हो, वर्बीना में बहुत सारे सीड पॉट बनते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो इस समय डहलिया, डहलिया जो ये आ, सिंगल पेटल वाले जो डहलिया होते हैं, ये डहलिया बहुत ज़्यादा कॉमन होते हैं जो कि पार्क वगैरह में बहुत ज़्यादा लगाए जाते हैं और यहाँ पर भी ये पार्क में ही लगा हुआ है। तो इसके फ्लावर्स पेंट होने के बाद सीड पॉट बनते हैं, तो इन्हें कलेक्ट करके ग्रो किया जा सकता है। इसके अलावा यहाँ पर आप देख रहे हो एनुअल क्राइजेंथेमम, इनमें भी जो है बिल्कुल जो है हर फ्लावर स्पेंड होने के बाद सीड पॉट बनते हैं, इनसे आप फ्री के पौधे ग्रो कर सकते हो। यहाँ पे कैलेंडुलाज हैं, कैलेंडुलाज में भी ऐसा ही रहता है, इनमें भी आपको काफ़ी अच्छी क्वालिटी के सीड पॉट्स इस समय देखने मिलेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो ये पैरेट स्पीक प्लांट है, ये एक परमानेंट प्लांट है और इसमें फ्लावर्स स्पेंड होने के बाद काफ़ी मोटे मोटे बिल्कुल मटर के दाने के तरीके से सीड पॉट्स बनते हैं। उन्हें आप कलेक्ट करके बिल्कुल फ्री में ग्रो कर सकते हो इस समय, क्योंकि जो बड़े प्लांट्स होते हैं जिनमें सीड पॉट लगे होते हैं तो काफ़ी सारी जगह आपको मैच्योर जो राइप जो सीड पॉट्स होते हैं वो देखने मिलेंगे इस समय, तो उन्हें कलेक्ट करके आप बिल्कुल फ्री में ग्रो कर सकते हो। काफ़ी सुंदर ये प्लांट भी होता है। इसके अलावा आप इस समय अफ्रीकन डेजी या फिर डायमॉर्फोथिका काफ़ी सारी जगहों पे पार्क वगैरह में देखने मिलते हैं, उनके सीड्स कलेक्ट करके ग्रो कर सकते हो। या फिर देसी विंका बिल्कुल ईज़िली हर जगह मिल जाता है, जिन्होंने भी अभी तक नहीं लगाया ज़रूर लगा लो, क्योंकि इसमें कोई भी ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत नहीं होती है। बिगनर्स जो होते हैं उनके लिए बेस्ट प्लांट होता है, वाइट और पिंक कलर्स में मिलते हैं तो मिक्स मैच करके भी ग्रो किए जा सकते हैं, काफ़ी सुंदर लगते हैं ये भी देखने में।
नेक्स्ट प्लांट जो कि आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है, हल्दी कुमकुम प्लांट। इस प्लांट में भी इस समय बहुत अच्छी क्वालिटी के ढेर सारे सीड पॉट्स बनते हैं फ्लावर पेंट होने के बाद। तो उनको भी कलेक्ट करके आप बिल्कुल फ्री में ग्रो कर सकते हैं। काफ़ी सारी जगह पे ये प्लांट बिल्कुल वाइडली ग्रो होता हुआ दिख जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये है रेलवे क्रीपर और रेलवे क्रीपर के भी जहाँ पर बड़े प्लांट्स होंगे वहाँ पर आपको इस समय सीड पॉट देखने में मिलेंगे और उन सीड्स को आप कलेक्ट करके बिल्कुल फ्री में बहुत सुंदर सा ये प्लांट होता है रेलवे क्रीपर, इसे आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। बहुत ही बेस्ट प्लांट होता है ये बिगनर्स के लिए। तो आई होप आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो please please subscribe my channel. फिर मिलते हैं किसी और नए वीडियो के साथ।